Hello friends, I welcome you to my kitchen, a food of well being. Restaurant जैसी दानेदार इडली घर पर हम कैसे बनाएं? घर पर जो हम इडली बनाते हैं वो सॉफ्ट तो बनती है पर दानेदार नहीं बनती है। तो चलो मैं आपके साथ सारे सीक्रेट आज शेयर करने वाली हूँ कि कौन सा चावल यूज़ होता है, रवा यूज़ होता है तो रवा कौन सा यूज़ होता है और कैसे बनाना है। तो चलो आज की रेसिपी की शुरुआत झटपट से करते हैं। कई लोगों को इडली में इस्तेमाल होने वाले रवे से बहुत कंफ्यूजन है कि कौन सा रवा हम इस्तेमाल करें, तो वो कंफ्यूजन हम पहले दूर कर देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने दो पैकेट रखे हुए हैं। पहला है जो अपना नॉर्मल लड्डू और उपमा में यूज होने वाला रवा है। जो दूसरा पैकेट है वहाँ पे इडली रवा लिखा हुआ है, वो रवा इडली रवा में इस्तेमाल होता है। मैं आपको एक प्लेट में निकाल के डिफरेंस दिखाती हूँ। जो ये रवा है ये इडली रवा है, आप देख सकते हैं उसके दाने बड़े हैं। अब ये दूसरा है अपना नॉर्मल उपमा में और लड्डू में यूज होने वाला रवा, आप देख सकते हो कलर भी उसका थोड़ा अलग है। जो इसके बड़े दाने दिख रहे हैं जो चावल का रवा है जो इडली में इस्तेमाल होता है, और ये वाला रवा हम उपमा में इस्तेमाल करते हैं। हम यहाँ पे इडली रवा का उपयोग करेंगे। मैंने यहाँ पे एक छोटी कटोरी का मेजरमेंट के लिए इस्तेमाल किया है। मैंने यहाँ पे 3 छोटी कटोरी रवा लिया है। इडली रवा छोटे छोटे फ्लेक्स जैसा दिखता है। अब इसमें डूबने तक पानी डालें और इसको हम 3 घंटे के लिए भिगो देंगे। अब एक दूसरे बर्तन में जो वाटी हमने रवे के लिए इस्तेमाल की थी वही वाटी का नाप लेके 1 वाटी उड़द दाल, 1 छोटा चम्मच मेथी, 2 टेबलस्पून जितना पोहा। अब इसको 2-3 पानी से अच्छे से धो लें। धोने के बाद उसको 3 घंटे के लिए भिगो दें।
3 घंटे के बाद आप देख सकते हैं अपना रवा अच्छे से फूल चुका है और उसका एक्सेस वाटर निकाल दें और एक मिक्सी जार लेके हम इसको पीस लेंगे। मिक्सी जार में उड़द दाल और पोहा का मिक्सचर डालें और उसको अच्छी तरह से मिक्सी में चला लें। अब आप देख सकते हो दाल का स्मूथ पेस्ट बनके तैयार है। अब भिगो हुए रवे में उसको अच्छे से मिक्स कर दें और अच्छे से मिला लें। अब एक प्लेट से कवर करके हम इसको 10 से 12 घंटे के लिए छोड़ देंगे। मैंने यहाँ पे अच्छे फर्मेंटेशन के लिए एक कपड़े से कवर कर लिया है। 12 घंटे के बाद अब इसको खोल के देखते हैं। अब आप देख सकते हैं हमारा बैटर रेडी है। आप इसको फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं। मैं इसमें से आधा फ्रिज में स्टोर कर देती हूँ, आधे का हम इस्तेमाल करते हैं। इसमें स्वाद अनुसार नमक, 1/4 टीस्पून खाने वाला मीठा सोडा डालें, यानी कि बेकिंग सोडा, और अच्छे से मिला लें। अब इडली का सांचा लेके उसमें तेल डाल के अच्छे से ग्रीस कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे तेल का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो घी का भी उपयोग कर सकते हो। अब हर एक सांचे में इक्वल बैटर डाल दें।
अब एक स्टीमर में प्लेट को रख दें। हम इसको 10 से 15 मिनट मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे। अब लीड से कवर कर दें। 15 मिनट के बाद अपनी इडली बनके तैयार है। अब देख सकते हैं अपनी इडली कैसे फूल गई है। अब इसको थोड़ा ठंडा होने देते हैं, उसके बाद इसको निकालते हैं। अब आप देख सकते हैं अपनी इडली कैसे आसानी से बिना टूटे अच्छे से निकल रही है। अब देखिए एकदम रेस्टोरेंट जैसी दानेदार इडली बनी है। तब इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। आप इसको कोकोनट चटनी, टोमेटो चटनी, कोई भी चटनी और सांभर के साथ सर्व कर सकते हैं। आप देख सकते हो अपनी पूरी इडली जालीदार और दानेदार बनी है। तो आप भी ऐसी इडली बनाइए और मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मैंने यहाँ पे सांभर के साथ सर्व किया है। Thank you.